नमस्ते दोस्तों मेरे यूटूब चैनल में आपका स्वागत है मैं आज आपको बताने जा रही हूं कि अर्जुन के पौधे को बीच से कैसे उगाया जाता है अर्जुन का पौधा तो आपने सुना होगा अर्जुन की छालकक की बहुत से और सधीय फायदे भी है उसे बहु कौशन सब्सक्राथ को दिखा रहे हूं यह दहिए यह बढार के बहुता बढ़ा बता है ओर में अद्र आउल इस थम्रूट बिल्कुल अमुरूद के तने के तरह चिकना होता है और सपेद होता है खूर्दरा नहीं होता है तो मैं इसका बहुत सबी जहाँ पे गिर जाता है और अपने वह नहीं जमने लगता है जब पानी बरसता है या फिर उसको नहीं मिलती है तो वह जमने लगता है तो मैं आपको दिखाती हूँ किस तरह जमता है क्या होता है बीज में किस तरह होता है, इस तरह ये होता है, गिरा हुआ बीज है, बहुत ज़्यादा संख्या में गिरता है, यह थोड़े बचे हुए थे, अब यह सब जम रहे हैं, जहां कहीं भी इनको जगा मिल जारी है तो यह देखिये, मैं उखाल कर लाए हूँ, यह देखिये, अभ कि यह भी लगा हुआ है यह इस गंबले में गिर गया तो यहां पर जम रहा है यह दिखिए कि दिखाती हुआ थोड़ा से उठा कर नीचे यह देखिए अब इसमें से जर्फेक देगा तो मैं आपको बताती हुँ कि कैसे मैं क्या करूंगी इसको मैंने एक पॉलिथीन लिया हुआ है आपको इसमें पॉलिथीन ले सकते हैं नमक का सर्फ का उसको अच्छे से धो लिजिए और आपका यह तयार हो जाएगा इसमें आप इस बीज को अगर नहीं जमा कहीं से भी इस मैं इनों को लगा ओंगि मैं लगाकर दिखाती हूं कैसे लगा रही है यह दिखिए दोस्तों मैं यह इस प्रॉट मेंने तयार किया था इसको मैं लगाने जा रही हूं यह ю दिखिये निकल रहा है अभी तो यह तो पता नहीं होगा की नहीं लेकिन यह जो गंले में पहले में इसे लगाती हैं और इसे ये दिखी इसको मधिर से निकालती हैं इती ही लगा दूँगे इसको निकल ही गया है अधर इपार इसे भी लगा दिती हूँ इस्को बाद यह पोधा-पहद्र बढ़ेगा तो इसको कहीं भी लगा सकते हैं तो ही बड़े जगा पे ही यह लगता है यह बहुत बढ़ा होता है इसे भी लगा देते हैं इस इनी में कुझा तैंक यूद्गल